नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत और अभिनंदन है। देखिए, राज्य सरकार द्वारा नए सात डिस्ट्रिक्ट और तीन संभागों में वृद्धि कर दी गई है। अब दस संभाग और चालीस जिले हो गए हैं। कौन सा जिला किस संभाग के अंतर्गत आ रहा है वो मैं आपको पेश करने वाला हूँ। वीडियो के अंत तक आप जरूर आएँ और जो दस संभाग हैं उसमें चालीस जिलों को किस तरह से फिर से डिवाइड किया गया है उस सब की जानकारी हम आपको देने वाले हैं। तो देख लेते हैं एक बार। राज्य सरकार की प्रदेश में सात जिले तीन संभाग बनाने की तैयारी सेवानिवृत्त आईएएस डॉक्टर राम लुभाया। देखिए, डॉक्टर राम लुभाया कमेटी बनाई गई थी। ये करंट में भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन रहेगा आपके लिए कि जो नए डिस्ट्रिक्ट बनाने की जो कवायद शुरू की गई है उसमें जो कमेटी है उस कमेटी का नाम क्या है, तो राम लुभाया कमेटी है। देखिए, प्रदेश में चालीस नए जिले तथा हो जाएंगे अब और दस संभाग हो जाएंगे। जनवरी के अंतिम सप्ताह में पेश होने वाले बजट में घोषणा करेंगे माननीय मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी। देखिए, सूत्रों के अनुसार सूत्रों के अनुसार राज्य सरकार ब्यावर, बालोतरा, भिवाड़ी, नीम का थाना, कुचामन सिटी, सुजानगढ़ और फलोदी जिले बनाने की घोषणा करेगी सरकार। साथ ही सीकर, बाड़मेर, चित्तौड़गढ़ को संभाग मुख्यालय बनाया जाएगा। तो तीन नए संभाग बनेंगे, एक तो सीकर बनेगा, बाड़मेर बन रहा है और एक चित्तौड़गढ़, नए तीन संभाग बन रहे हैं। तो वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें इन बातों को। और एक और अच्छी इंपॉर्टेंट बात यह है कि कोटा में प्रदेश की तीसरी पुलिस कमिश्नरी बनाई जा रही है। अब तक दो ही पुलिस कमिश्नरी थी, first of all Jaipur, second Jodhpur और अब थर्ड हो जाएगी कोटा में। आगे देख लेते हैं। देखिए, अब राजस्थान की जो भौगोलिक तस्वीर है वो इस प्रकार रहेगी। जैसे जो जयपुर संभाग है उसके अंतर्गत कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट आएंगे, तो जयपुर, दौसा, अलवर और भिवाड़ी ये आएंगे। पहले इसमें पांच डिस्ट्रिक्ट आते थे, अब इसमें चार चार डिस्ट्रिक्टों में से क्या है बांट दिया गया है। तो एक बार देख लेते हैं, जो सीकर है नया संभाग बन रहा है, अब उसमें कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट आएंगे, खुद सीकर, झुंझुनू, चूरू और नीम का थाना। तो मेरा कहने का मतलब है जो सीकर संभाग है तो उसमें जो शेखावाटी जो क्षेत्र था वो सारा इसमें सम्मिलित किया जाएगा। चूरू, सीकर, झुंझुनू और उसमें नीम का थाना सम्मिलित कर लिया गया है। आगे देखेंगे, देखिए बीकानेर संभाग जो है, और बीकानेर संभाग में अब गंगानगर, बीकानेर, हनुमानगढ़ और सुजानगढ़ देखिए, इसमें एक नया डिस्ट्रिक्ट बढ़ा लिया गया है और वो है सुजानगढ़, जो चूरू से अलग हुआ है। जो चूरू से जो अलग हुआ है सुजानगढ़, उसे किसमें बढ़ाया गया है? बीकानेर में जोड़ दिया गया है। जोधपुर संभाग की बात कर लेते हैं तो जोधपुर में पहले छः डिस्ट्रिक्ट आते थे, तो अब इसमें क्या है, जोधपुर, पाली, नागौर और फलौदी, इन चार डिस्ट्रिक्टों को सम्मिलित किया गया है। इसके बाद में जो बाड़मेर नया डिस्ट्रिक्ट बनाया गया, नया संभाग बनाया गया है, उसे देख लेते हैं। बाड़मेर संभाग में कौन कौन से आएंगे? बाड़मेर में बाड़मेर, जैसलमेर, जालौर और नया डिस्ट्रिक्ट जो बना है बालोतरा, इनको शामिल किया गया है। और आगे देख लीजिए एक बार, देखिए जो अजमेर संभाग है, अजमेर संभाग में अजमेर, टोंक, ब्यावर और कुचामन सिटी। देखिए आपको पता होगा इसमें नागौर शामिल था पहले, लेकिन अब नागौर के स्थान पर कुचामन सिटी को शामिल कर लिया गया है, ब्यावर को शामिल कर लिया गया है। तो इसमें देख लेंगे। और चित्तौड़गढ़ जो संभाग जो नया बनाया गया है, इसमें चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़, बांसवाड़ा और भीलवाड़ा को शामिल किया गया है। चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़, बांसवाड़ा और भीलवाड़ा को शामिल किया किया गया है। और उदयपुर जो संभाग है, उदयपुर संभाग, उदयपुर में खुद उदयपुर आएगा, डूंगरपुर आएगा, राजसमंद आएगा और सिरोही आएगा। और कोटा संभाग में कोटा, बूंदी, बारां और झालावाड़, इसमें कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। ठीक उसी प्रकार भरतपुर में भी कोई परिवर्तन नहीं किया गया है, क्योंकि जो भरतपुर और कोटा संभाग है इसमें से कोई भी डिस्ट्रिक्ट नया नहीं बनाया गया है। बात कर लेते हैं भरतपुर में कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट थे पहले, वो वर्तमान में भी हैं। भरतपुर खुद, करौली, सवाई माधोपुर और धौलपुर डिस्ट्रिक्टों को उसमें शामिल किया गया है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि आने वाली लेटेस्ट जो खबरें हैं अर्थात रीट और सीईटी से संबंधित हम आपको वीडियो देते रहेंगे और वो भी निःशुल्क। तो आज के लिए इतना ही। आपको वीडियो पसंद आया तो एक बार कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you साथियों, धन्यवाद।